एक्शन टेसा प्री लैम बोर्ड द्वारा आलमारी बनाने की आसान विधी आवश्यक वस्तु में 18 mm के 8 x 4 के 2 प्री लैम MDF अथवा HDHMR बोर्ड पिछले हिस्से के लिए 7.5 mm का 8 x 4 का 1 प्री लैम MDF अथवा HDHMR बोर्ड एज बेंड टेप आवश्यक्ता की अनुसार फेविकोल हीट एक्स आवश्यक्ता की अनुसार हार्ड वेर में सेल्फ कैम, राइट एंगल कनेक्टर, स्क्रीव, ऑटो हिंजेज यानि कबजा, टेलिस्कोब चैनल, हैंडल, बनाने की विधी सबसे पहले बोर्ड पर निशान लगाएं तथा उसे आवश्यक्ता की अनुसार साइज में काटें बोर्ड कटिंग के लिए कटर मशीन में TCT ब्लेड का प्रयोग करें और मशीन को धीरे धीरे सावधानी पूर्वक चलाएं अलमारी के माप के अनुसार 18 mm Pre-Lam MDF से साइड के दो पीस, टॉप के लिए एक पीस और शेल्फ के लिए तीन पीसेज आवश्यक्ता के अनुसार साइज में काटें अलमारी के बैक के लिए 7.5 mm के Pre-Lam MDF बोर्ड में से आवश्यक्त साइज का एक पीस काट लें 18 mm Pre-Lam MDF टॉप के एक पीस और साइड के दो पीसेज पर अन्दर की तरफ से 7.5 mm चौड़ी जिर्री निकालेंगे जिसमें की 7.5 mm Pre-Lam MDF बैक बोर्ड लगाएंगे आलमारी के सभी काटे हुए पीसेज के किनारों पर एज बेंडिंग टेप लगाएं ध्यान रखें कि एज बेंडिंग टेप हमेशा दबाव डाल कर ही चिपकाई जाए और एज बेंडिंग टेप के बचे हुए हिस्से को रंदे या कटर से सावधानी पूर्वक काटें और रेती द्वारा थोड़ी सी खिसाई कर दें जिससे एजेज हाथों में ना चुबें आलमारी के बैक के लिए 18 mm MDF बोर्ड पर किये गए जिरी के अंदर 7.5 mm का MDF बोर्ड फिट कर दें और नीचे वाले शेल्फ को स्क्रिव द्वारा टाइट कर दें दराज बनाने के लिए 18 mm के प्री लैम MDF बोर्ड के 4 पीसेज एवं दराज के निचले हिस्से के लिए 7.5 mm का एक पीस आवशक्ता अनुसार साइज में काट लें दर्वाजे और दराज के लिए 18 mm Pre-Lam MDF के पीस अपनी आवशक्ता के अनुसार साइज में काट लें काटते समय सुनिश्चित करें कि Pre-Lam MDF के डिजाइन का रेशा लंबवत याने के लंबे रेशे हो इस बात का ध्यान रखें कि सेल्फ कैम के लिए आवशक्ता के अनुसार एक सुराख बिछले हिस्से में किया जाए और लंबी साइड पर सेल्फ कैम स्क्रिव टाइट किया जाए ये दोनों पेचकस द्वारा टाइट किये जाएंगे दर्वाजे पर आटो हिंजेस के लिए उचित गैप छोड़ कर सुराख करें दर्वाजे को आलमारी से आटो हिंजेस के द्वारा फिट कर देंगे दराज को हम आलमारी के बॉक्स में टेलिसकोप चैनल द्वारा फिट कर देंगे अब हम दर्वाजे और दराज के रेशे मिलाते हुए स्क्रियू द्वारा टाइट कर देंगे इसमें स्क्रियू अंदर की तरफ रहेगा और इसके बाद दर्वाजे और दराज दोनों पर हैंडल लगा देंगे एक्शन टेसा प्री लैम बोर्ट्स द्वारा आप बड़ी ही आसानी से कम समय, कम लागत, कम लेबर यानी मैन पावर की मदद से पहतरीन डिजाइन वा उतक्रिष्ट क्वालिटी के फरनीचर्स बना सकते हैं धन्यवाद